Guys, welcome back to the channel I Tech World AKTU। आज की वीडियो में अपनी Cyber Security Playlist की यूनिट नंबर फाइव को कंटिन्यू करने वाले हैं एंड लेक्चर नंबर हमारा है थर्टी फोर एंड आज का जो टॉपिक है हमारा वो है Intellectual Property। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इसके बाद हम जो पढ़ेंगे वो आईपीआर पढ़ेंगे, यानी Intellectual Property राइट्स, जिसमें से सेवन मार्क्स का क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। तो इसके लिए आपको इसका बेसिक पता होना चाहिए कि Intellectual Property होती क्या है। तो देखो, एक प्राइवेट प्रॉपर्टीज होती हैं, मान के चलो कोई भी हाउस है किसी का, कोई भी कार है, तो ये सब चीज किसके अंडर आती है? प्राइवेट प्रॉपर्टीज के अंदर आती है। किसी भी पर्सन की प्राइवेट प्रॉपर्टी होती है वो। अब Intellectual Property क्या होती है? देखो, अगर वर्ड इंटेलेक्चुअल को आप पढ़ेंगे तो इंटेलेक्चुअल का मतलब होता है किसी भी माइंड से रिलेटेड, यानी कि बौद्धिक क्षमता के अंदर जो आता है माइंड, इंटेलेक्चुअल से आप समझ सकते हैं माइंडेड। तो कोई भी चीज जो माइंड से रिलेटेड हो उसको इंटेलेक्चुअल बोलते हैं। तो अब ऐसी कोई भी प्रॉपर्टी जो किसी के माइंड का क्रिएशन है उसको Intellectual Property बोलेंगे। अब बात करते हैं इसकी सीधे टेक्निकल डेफिनेशन की, तो इसकी शॉर्ट फॉर्म आईपी भी होती है। Simply refer to the creation of the mind. Most important ये वर्ड है क्रिएशन ऑफ माइंड। किसी के भी माइंड की कोई क्रिएशन होगी वो Intellectual Property के अंडर आएगी। It refer to the possession of thought और design by the one who came up with it. कोई भी थॉट है किसी भी पर्सन का और कोई भी डिजाइन उसके द्वारा बनाई हुई, वो Intellectual Property के अंदर आती है। It offers the owner of any inventive design और any form of distinct work some exclusive right that make it unlawful to copy और reuse that work without the owner permission. So कोई भी थॉट, जैसे मेरे दिमाग में एक थॉट आया मैं Cyber Security Playlist बनाऊंगा, कोई भी डिजाइन, मेरे चैनल का लोगो हो गया, तो ये मेरे क्रिएशन ऑफ माइंड है, मेरे दिमाग का क्रिएशन है, इसको कोई कॉपी नहीं कर सकता। या फिर कोई मैंने इन्वेंटिव डिजाइन बनाई, कोई भी, जैसे मेरे चैनल का लोगो है उसकी एक डिजाइन बनाई, या फिर कोई डिस्टिंक्ट वर्क जो कोई नहीं कर रहा वो मैं कर रहा हूँ, सो इसके ऊपर मेरा राइट है, मेरे माइंड का क्रिएशन है, इसमें मैंने द-, अपना दिमाग लगाया है, तो इसके ऊपर मेरा पूरा हक बनता है। कोई भी उस चीज को कॉपी नहीं कर सकता, कोई भी रीयूज नहीं कर सकता विदाउट द ऑनर्स परमिशन। मेरी परमिशन के बिना मेरी कोई भी वीडियो अपने चैनल पर नहीं डाल सकता। क्यों? अगर वो ऐसा करता है तो Intellectual Property का उल्लंघन करेगा। सो उसके अंडर मैं उसको कॉपीराइट की स्ट्राइक भी कर सकता हूँ, right. So it is a property law, क्योंकि मेरी प्रॉपर्टी एक तरीके से Intellectual Property है। And people associated with literature, music, invention can use it in business practices. तो का-, जैसे मेरा काम है ये लिटरेचर से रिलेटेड है, स्टडी से रिलेटेड है, अगर मैं कोई म्यूजिक बनाता, म्यूजिक डायरेक्टर होता या फिर कोई इन्वेंशन करता, तो वो सब चीजें Intellectual Property के अंदर आती हैं, उसको बिना मेरी परमिशन के कोई भी यूज नहीं कर सकता।
सो, मैंने कोई एक बहुत बड़ा इन्वेंशन करा, मैंने कोई ऐसी मशीन बनाई जिससे कोई इम्पॉसिबल काम होता है और उसको कोई कल को कॉपी कर ले और बोले ये मेरी मशीन है, तो मुझे कैसा लगेगा? अच्छा लगेगा? बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। या फिर कोई मैं ऐसी आइडिया बनाना चाहूँ, जैसे मैं ड्राइवरलेस कार बनाना चाहूँ और मैं बोलूँ ये मेरा आइडिया है, मैं ऐसा बोल सकता हूँ? नहीं, क्योंकि ये ऑलरेडी एलन मस्क जी का आइडिया है, जिनकी टेस्ला एक कंपनी है, तो उनका आइडिया है एक तरह से। तो Intellectual Property टोटली डिपेंड करता है क्रिएशन ऑफ माइंड पर, कोई भी आइडिया है उसकी अधिकार रखने का। तो ये आप देख सकते हैं, जैसे बल्ब जब बना हुआ है, ये एक आइडिया को, अ, वो कर रहा है इलस्ट्रेट। तो कोई भी मेरे दिमाग में आइडिया है उसे मैं अपना कैसे बना सकता हूँ, उस पर अपना राइट कैसे कर सकता हूँ, उसके काफी सारे टूल्स हैं इसको प्रोटेक्ट करने के Intellectual Property का। तो पहला टूल होता है पेटेंट। कोई भी मैंने मशीन बनाई, कोई भी मैंने जैसे बी एस सिक्स इंजन नया आया उस पर पेटेंट रख दिया मैंने अपना। कोई मेरी टेक्नोलॉजी से F I fuel injector technologies है बाइक में, उस पर हीरो का पेटेंट है। क्यों? क्योंकि वो सबसे पहले दिमाग किसी हीरो के एम्प्लॉय के अंदर आया आइडिया, उसकी बत्ती जली दिमाग की, तब उसने वो पेटेंट उसका रख लिया। क्यों? आइडिया के साथ साथ ही उसने पेटेंट अप्लाई कर दिया, बिकॉज ताकि उसका आइडिया कोई चुरा ना ले, और चुरा भी ले तो उसके बाद उसका नाम सबसे पहले किसका आएगा, क्योंकि पेटेंट जो है हीरो के नाम पर है। दूसरा आता है ट्रेडमार्क। जैसे मेरे चैनल का लोगो है, कोई और कॉपी ना कर ले, इसलिए मैं उस पर ट्रेडमार्क अपना टूल यूज कर सकता हूँ। नेक्स्ट है जियोग्राफिकल इंडिकेशन। जियोग्राफिकल से आप समझ सकते हैं कोई भी जियोग्राफिकल प्लेस, फॉर एग्जांपल इगलास के चमचम काफी फेमस है, बनारस की साड़ी फेमस है, और एक एग्जांपल आसाम की चाय काफी फेमस है। तो एक तरह से जीआई टैग मिला हुआ है इन्हें, जीआई टैग बोलते हैं इसे। तो किसी भी जगह से उसकी चीजें फेमस होना, यानी अलीगढ़ के ताले हैं वो फेमस हैं। फिर layout design for integrated circuit, Apple है, एप्पल के पास एम टू चिप है, उसको कोई कॉपी नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि उसने उस इंटीग्रेटेड सर्किट का लेआउट डिजाइन का अपना राइट कर रखा है। फिर है trade secret, Pepsi Coca Cola ने अपने ट्रेड सीक्रेट को रजिस्टर कर रखा है, कोई और उस जैसी पेप्सी कोका कोला नहीं बना सकता। आप अपने घर पे पेप्सी बना सकते हो? नहीं बना सकते, बिल्कुल same as it is, because उन्होंने जो उनका ट्रेड सीक्रेट है, बिजनेस सीक्रेट है, उसको, अ, एक तरह से छुपा रखा है। फिर आता है कॉपीराइट। जैसे मेरा चैनल है, अगर मेरी वीडियो कोई उठा के अपने चैनल पर डालेगा तो मैं उसको कॉपीराइट स्ट्राइक कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि मेरा क्रिएशन ऑफ माइंड है, पीपीटी, स्लाइड्स, नोट्स सब मैंने खुद अपने मेरे सेल्फ प्रिपेयर्ड है, और जो मैं बोल रहा हूँ वो मेरे थॉट्स हैं और मैं नॉलेज शेयर कर रहा हूँ, तो कोई कॉपी नहीं कर सकता। फिर आता है इंडस्ट्रियल डिजाइन। सो सिमिलरली कोई डिजाइन को कॉपी नहीं कर सकता। तो ये काफी सारे टूल्स हैं जिनसे आपको समझ में आ गया होगा Intellectual Property क्या होता है। सिंपली क्रिएशन ऑफ माइंड है, मेरे दिमाग से बनी हुई कोई भी चीज Intellectual Properties के अंदर आती है। और इसको प्रोटेक्ट करने के लिए काफी सारे टूल्स गवर्नमेंट ने हमें दे रखे हैं, जैसे कि पेटेंट, ट्रेडमार्क। इनको आने वाले लेक्चर में हम अच्छे से पढ़ेंगे पेटेंट और ट्रेडमार्क को। सो, अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट। तो सिंपली कॉपीराइट का मतलब मैंने आपको बता दिया, इन्फ्रिंजमेंट का मतलब एक बार समझ लीजिए आप। इन्फ्रिंजमेंट मतलब उल्लंघन करना। मेरी वीडियो कोई कॉपी करके डाल रहा है तो वो क्या कर रहा है, मेरा कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट कर रहा है। सो कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट करता क्या, एक तरह से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है किसी भी ओनर को जो अपनी कोई भी आर्ट ऑफ फॉर्म यानी आर्टिस्टिक फॉर्म, लिटरेरी फॉर्म या फिर कोई साइंटिफिक फॉर्म में जो उसने काम किया है उसको जनता को दिखाना चाह रहा है और कोई उसे कॉपी ना करे, prohibit everyone else from exploiting that work in his name. यानी मेरा नेम आ रहा है मेरी वीडियोस में, मेरे चैनल का नेम आ रहा है I Tech World, मेरा नाम आ रहा है ऋतिक ठाकुर, तो वो मेरा है। अगर कोई और कॉपी करेगा तो मैं उस पर कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट डाल सकता हूँ, लेकिन वो उसे फेयर यूज में कॉपी कर रहा है, यानी मेरे ऑनर का परमिशन ऑफ द ऑनर, मेरी परमिशन लेके भाई मैं अपने ब-, मैं एक टीचर हूँ, मैं अपने बच्चों को आपकी वीडियो दिखाना चाहता हूँ, तो हाँ मैं उसको आ, राजी करूंगा कि हाँ आप कर सकते हैं। लेकिन अगर मेरी नॉलेज के बिना कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट हो रहा तो ऑब्वियसली मैं उसका अगेंस्ट स्ट्राइक कर सकता हूँ। अगर मेरी वीडियो की कोई कॉपी बना के कोई सोल्ड करे इंटरनेट पे without the permission of the owner, या फिर कोई पिक्चर है उसके सीडीज बना करके बेचे, तो ये एक तरह से कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट के अंदर आता है। इसीलिए कोई भी म्यूजिक वर्क होता है, ये सब वर्क सारे कॉपीराइट के अंदर आते हैं। अब आप ये सब सुन रहे हैं कि हम Intellectual Property पढ़ रहे हैं, क्रिएशन ऑफ माइंड पढ़ रहे हैं, क्यों? कहीं ना कहीं इसका साइबर स्पेस से रिलेटेड है, इंटरकनेक्शन है। तो साइबर स्पेस एक ऐसा स्पेस होता है जहाँ पे वर्चुअल इंटरनेट वर्क करता है, तो उसमें इसका कोई ना कोई इंटरकनेक्शन है, इसलिए हम इसको अभी तक पढ़ रहे हैं। ठीक, तो पहला जो कॉपीराइट इशू है साइबर स्पेस में वो है लिंकिंग। लिंकिंग क्या करता है, ये परमिट करता है एक वेबसाइट यूजर को किसी दूसरी लोकेशन पर जाने के लिए इंटरनेट पर उसी वेबसाइट से सिंपली किसी वर्ड या इमेज पर क्लिक करके उस वेब पेज पर, जिससे क्या है, एक यूजर एक्सपीरियंस खराब होता है। एग्जांपल मैं आपको दूं, जैसे आपने सर्च किया AKTU रिजल्ट, राइट, और वहां पे लिखा हुआ एक छोटा सा फोटो बना आ रहा है या इमेज लिखी, इमेज में या टेक्स्ट में लिखा आ रहा है कि सात दिन में AKTU को टॉप कैसे करें। आपने उसको क्लिक कर दिया तो वो कोई और वेबसाइट खुल गई जिससे जो आपको नहीं खोलनी थी, एक फर्जी फेक वेबसाइट खुल गई। तो इससे क्या होता है, एक यूजर का यूजर एक्सपीरियंस काफी खराब होता है। तो ये एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है लिंक करना। मान के चलो मैं एक वेबसाइट बनाऊं, उस पर एंकर टैग से यूज करके, एच टी एम एल के एंकर टैग होते हैं उसको यूज करके एसईओ, एसईओ यानी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक को यूज करके उसको टॉप पे ला दूं, तो कोई फायदा होगा उससे? नहीं, आप खोलोगे और उसको काट दोगे, क्यों भाई ये तो मेरे काम की चीज है नहीं।
Linking damages the right और interest of the owner of the linked web page. It may create the supposition that two link sites are the same and promote the same idea in the way link site can lose their income as it often equal to the number of persons who visit the page. So अब हुआ क्या, आपने डाला AKTU रिजल्ट, लेकिन आपने 7 दिन वाला वो खोल दिया। अब आपको तो ये लगेगा एक ही वेबसाइट है, लेकिन हुआ क्या, उसने लिंक कर दिया था किसी फोटो या इमेज से दूसरी वेबसाइट को, जिससे कि उसका ट्रैफिक है वो डाइवर्ट हुआ और कहीं ना कहीं मेरा भी यूजर एक्सपीरियंस खराब हो गया। यार नहीं, मेरे तो ज्यादा आ ही नहीं रहे, अ, मेरी ट्रैफिक नहीं आ रही मेरी वेबसाइट पर, क्योंकि जो आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक आई थी वो किसी और पर डाइवर्ट हो गई, तो मेरी भी इनकम में कमी आएगी, राइट। सो ये खतरा है साइबर स्पेस में कॉपीराइट इश्यूज का। दूसरा है सॉफ्टवेयर पायरेसी। सॉफ्टवेयर तो आप जानते ही सब कुछ क्या होता है, a program which have a code with a documentation is called software. So इसकी पायरेसी कैसे होती है? पायरेसी से एग्जांपल दूं, कोई भी मूवी आई, अब नई मूवी मान के चलो कोई भी एक्स वाई जेड मूवी आ रही है और उसको तुरंत कॉपी करके किसी ने टेलीग्राम पे डाल दिया, तो ये एक पायरेसी के अंदर आता है। कॉपी नहीं करा है, फिर उसकी कॉपी करके काफी सारी सीडी बना दी और उन्हें बेच दी, तो एक पायरेसी के अंदर आता है। तो सॉफ्टवेयर से रिलेटेड पायरेसी क्या होगी, मान के चलो मैं कोई सॉफ्टवेयर बनाता हूँ, मैंने एक सॉफ्टवेयर बनाया जो कि अटेंडेंस सिस्टम है, face recognition attendance system, face देख करके अटेंडेंस लगाती है, ठीक, फेस रिकॉग्निशन अटेंडेंस सिस्टम, और कोई भी एरा गैरा आकर के उस सॉफ्टवेयर को अनलॉफुल तरीके से, अ, गलत तरीके से उसको कॉपी करता है, यानी उसकी एक्शन कर रहा है, कॉपी हुआ, स्प्रेडिंग हुआ, उसे फैलाना, उसके साथ कोई भी छोटा मोटा चेंज करना, ट्रेड कर देना उस सॉफ्टवेयर को, ये सब सॉफ्टवेयर पायरेसी के अंडर आता है, कॉपी करके उसको गलत तरीके से यूज कर लेना। अब इसके भी लॉ है, आप कर सकते हो, अगर जब तक पकड़े नहीं जा रहे तब तक कर सकते हो, अगर आप पकड़े गए तो it also comes under the Indian copyright act, एक आईसीए है उसके अंदर आता है, जो कि गलत काम है, असंवैधानिक काम है। इनको आने वाली नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे अच्छे से आईपीआर क्या होता है, Intellectual Property राइट। सो अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है साइबर स्क्वाटिंग। ये सब हम क्या पढ़ रहे हैं अभी, आप कंफ्यूज नहीं होना। अभी हमने सिंपली Intellectual Properties पढ़ा है क्या होता है, फिर उसके बाद कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट पढ़ा है, सेम सो वही चीज है, कॉपीराइट उल्लंघन करना। फिर अब हमने पढ़ा ये सब हम पढ़ क्यों रहे हैं, Cyber Security में ही क्यों पढ़ रहे हैं? तो Cyber Security हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि साइबर स्पेस में भी अब इन सब चीजों का काफी यूज होने लग गया है। मेरी इंटेलेक्चुअल, भाई मैंने कोई वेबसाइट बनाई है, कोई सॉफ्टवेयर बनाया, कोई वीडियो बनाई है टैक्स रिलेटेड, तो मेरे दिमाग का खेल है ना, मेरे दिमाग से बनी हुई चीज है और मेरे दिमाग से क्रिएशन ऑफ माइंड कोई और कैसे चुरा सकता है। लेकिन साइबर वर्ल्ड में ये हो रहा है, कैसे लिंकिंग करके, सॉफ्टवेयर पायरेसी करके। थर्ड इसका पार्ट आता है साइबर स्क्वाटिंग।
तो cyber squatting means unauthorized registration and use of internet domain name data similar to any business trademark, service marks और कंपनी नेम। साइबर स्क्वाटिंग का मतलब होता है कोई भी अनऑथराइज रजिस्ट्रेशन कर देना किसी भी डोमेन का जो कि मेरा बिजनेस के नाम से रिलेटेड है और आप उस, उसको यूज कर रहे हैं। अब मान के चलो एग्जांपल दूं मैं, बहुत लेटेस्ट एग्जांपल है, पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, कोई से देखता हो तो सबको पता होगा, कांग्रेस ने एक अभियान शुरू करा था, आ, देश को दान, ऐसे था, देश को दान करो, तो उससे वो डोनेशन ले रहे थे, देश को दान करना, देश के प्रति दान। लेकिन बीजेपी वालों ने क्या किया, उन्होंने वो उस डोमेन को ही रजिस्टर करा लिया। अब इसमें गलती किसकी है, कांग्रेस वालों की। अगर आप कोई अभियान चला रहे हो देश को दान करके, तो आपको वो डोमेन अपने नाम पे ऑलरेडी बुकड करा लेना चाहिए था, क्योंकि अब जो लोग क्या कर रहे हैं, दान करने के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट देश का दान डॉट कॉम खोल रहे हैं, तो उसमें बीजेपी की साइट खुल रही है, बीजेपी का फोटो खुल रहा है, तो एक गलत प्रैक्टिस है, राइट। तो अब उन्होंने उसका नाम बदल के कुछ और रखा है। तो इस साइबर स्क्वाटिंग क्या होता है, एक जैसे let for example let us consider X Y Z is a very famous company and company hadn't create a website yet. अब मेरा चैनल है I Tech World AKTU बहुत मतलब अब ठीक ठाक चल रहा है। अगर मैं उसको अपनी वेबसाइट ना बनाऊं और कोई आकर के उस डोमेन को खोल खरीद ले, I tech world A K two at the rate dot com ऐसे करके खरीद ले, और मैं आगे चल के कोई वेबसाइट बनाना चाहूं तो मैं नहीं बना सकता। क्यों? क्योंकि उसका डोमेन अवेलेबल नहीं है। अब मैं क्या करूंगा, उस जिस आदमी ने, मान के चलो आप में से किसी ने डोमेन खरीद लिया, अब मैं आपके पास जाऊंगा कि भाई मुझे डोमेन चाहिए आप दे दो, लेकिन डोमेन था पांच सौ रुपये पर ईयर और आप देख रहे हो उसे पांच हजार रुपये ईयर, तो एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। लेकिन आप इस सुन के बिल्कुल खरीदने मत जाना, क्योंकि मैंने ऑलरेडी I Tech World AKTU का डोमेन परचेज कर रखा है, so it is not possible to you. तो मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, इससे क्या है, डोमेन नेम डिस्प्यूट एक तरह से बढ़ता है साइबर स्क्वाटिंग में। आप ही मान के चलो कोई बहुत बड़ी कंपनी हो, मैं तो रिलायंस जियो का एग्जांपल ले रहा हूँ, जियो के नाम से कोई डोमेन ना हो और कोई और जियो के नाम पे अपनी वेबसाइट खोल ले, तो कितना गलत यूजर एक्सपीरियंस रहेगा। मैं तो ये सोच के आया था कि मेरे को जियो की प्रॉब्लम, जियो की सिम में प्रॉब्लम है, लेकिन जियो जो खोलते कुछ और खुल गया। तो समझ पा रहे हो ना साइबर स्क्वाटिंग से क्या होता है, राइट। सो किसी और को ही ट्रेडमार्क, किसी और को ही डोमेन मिल जाता है उस चीज का जो उसका ऑलरेडी ऑनर है नहीं। ये गलत प्रैक्टिस बिल्कुल नहीं है। आ-, आजकल कुछ लोग तो इसको बिजनेस बना रहे हैं। जैसे आप डोमेन सर्च करोगे काफी सारे डोमेन है, थाला डॉट कॉम, ये सब ऑलरेडी इस परचेज हैं। क्यों? क्योंकि अगर फ्यूचर में किसी ने इस नाम से कोई कंपनी खोली तो अभी इस डोमेन का प्राइस होगा एक हजार रुपये पर मंथ मान लो, लेकिन अगर इसको रेंट पे देगा तो दस हजार रुपये पर मंथ है। बैठ, घर बैठे बैठे क्या कहते हैं, नौ हजार रुपए का फायदा। सिमिलर यही चीज गूगल के साथ भी हुई थी। एक बार गूगल अपना डोमेन नेम ही रजिस्टर करना भूल गया था, सो एक आदमी को उसने काफी डॉलर्स पैसे दिए थे, राइट।
सो नेक्स्ट इशू है trademark issue in cyber space. तो साइबर स्पेस में ट्रेडमार्क इशू भी आ रहा है। ट्रेडमार्क क्या होता है? एक डायग्रामेटिकली कुछ चीज होती है ट्रेडमार्क इन द सेंस, मैं आपको एग्जांपल दूं, जो जैसे मैकडोनल्ड्स की कंपनी है, ठीक, किसी बर्गर कंपनी है, कोई भी डोमिनोज है, तो डोमिनोज का आपने एक साइन देखा होगा ऐसे रहता है, अगर उसको कोई और चुरा ले तो ये अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। सिमिलरली कोई ऐप है, कोई वेबसाइट है, फिजिक्स वाला का एक वो है, तो उसने पी डब्ल्यू ऐसे करके बना रखा है, राइट। तो एक ट्रेडमार्क है उसका लोगों के ऊपर। अब ट्रेडमार्क इशू क्या है, कोई और उस ट्रेडमार्क को ना चुरा ले, लोगों को ना चुरा ले, सो इसलिए भी एक साइबर स्पेस में ऑब्वियसली एक ट्रेडमार्क इशू आ गया है। सो ये क्या हेल्प क्या करता है, काफी सारे कलर्स होते हैं इसमें, काफी सारी डिजाइन होती हैं, पैटर्न्स होती हैं जो एक यूनिक होती है। और इस, इस टॉपिक को पेटेंट और ट्रेडमार्क को हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे, सो आप उसकी टेंशन ना लें। आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि कोई भी आगे नोटिफिकेशन हो आपको सबसे पहले मिले। पेटेंट ट्रेडमार्क को भी हम डिटेल में कवर करेंगे, इसके बाद दो लेक्चर और आएंगे, फिर आपका syllabus भी कंप्लीट हो जाएगा। सो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Video को लाइक करना ना भूलें, कोई डाउट हो कमेंट करें, मैं सबका रिप्लाई करता हूं। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और अगर आपको नोट्स चाहिए Cyber Security के तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर पढ़ें, उसमें आपको स्टेप्स मिल रहे होंगे कि नोट्स को कैसे अवेल कर सकते हैं। And thank you for watching the video.